हेलो दोस्तों, विनिंग विथ ई फोर की सीरीज में आप सभी का स्वागत है। विनिंग विथ ई फोर मतलब ई फोर की गेम हम लोग खेल रहे हैं जो वर्ल्ड फेमस है, बहुत सारे लोगों की पसंद है ई फोर। तो ई फोर बहुत ही अटैकिंग लाइन है, पहले से ही शुरुआत से फाइट टू फिनिश वाला पोजीशन आ जाता है। और डी फोर माइल्ड लाइन है, उसके बारे में मैंने बहुत सारे वीडियो अपलोड कर लिए। जो लोग एकदम पोजिशनल प्लेयर है उसके लिए डी फोर लाइन बहुत ही बेहतरीन रहती है। जो लोग अटैकिंग प्लेयर है उसके लिए E four is the best. तो ई फोर के सामने इससे पहले हमने रुई लोपेज भी देख लिया, कैरोकान बता दिया। अब हम देखेंगे Pirc defence E four D six. चलिए यहाँ पे आपको खेलना है डी फोर। वाइट रिप्लाई देता है नाइट एफ सिक्स। यहाँ आपको pawn को सपोर्ट करना है नाइट सी थ्री और ब्लैक रिप्लाई देता है नाइट बी डी सेवन। यहाँ पे मैं एक आपको बहुत ही बेहतरीन मूव बताऊंगा और बहुत ही अटैकिंग, जो अटैकिंग प्लेयर है उसके लिए बहुत ही बेस्ट लाइन है ये। आपको खेलना है जी फोर। देखो पोजीशन में आप देख सकते हो कि जी फोर कोई गलत मूव नहीं है। यहाँ पे white slight advantage, line to line है। ब्लैक रिप्लाई देता है यहाँ पे ई फाइव और यहाँ आपको खेलना है जी फाइव। ब्लैक रिप्लाई देगा ई टेक्स डी फोर। यहाँ आपको खेलना है queen टेक्स डी फोर। अब ब्लैक के पास कोई चॉइस नहीं है सिवाय नाइट जी एट और यहाँ आपका डेवलप हो जाएगा bishop E three H six. ये ब्लैक का ट्राई होगा, आपका जो जी फाइव पे pawn है उसे एक्सचेंज करना है और नाइट एच सिक्स के प्लानिंग। यहाँ आपको सपोर्ट देना है, मारना नहीं है। नाइट एफ थ्री। तो पोजीशन में आप देख सकते हो कि व्हाइट के दो और तीन माइनर पीस डेवलप हो चुके हैं, queen सेंट्रलाइज है और आपका जो लाइट स्क्वायर बिशप है ये टोटली डेवलप है, मतलब दोनों साइड बंद हो गया। और ब्लैक का जो पोजीशन है यहाँ पे ब्लैक की कोई भी पीसेस डेवलप नहीं है, तो ये फायदा आपको बहुत ही मिलेगा। इस पोजीशन में ब्लैक ज्यादातर खेलते हैं सी सिक्स और इस पोजीशन में आपको करना है लॉन्ग कैसल।
देखो वाइट स्लाइट एडवांटेज मतलब point ninety one white one point जितना प्लस है, तो वाइट से आप इस पोजीशन से गेम जीत सकते हो। लॉन्ग कैसल के बाद ब्लैक रिप्लाई देगा एच क्रॉस जी फाइव। यहां आपको टेक्स करना है नाइट टेक्स जी फाइव। अब ब्लैक रिप्लाई देगा नाइट एच सिक्स, पहला माइनर पीस बाहर, और उसके बाद आपके पास एक और जबरदस्त चॉइस है एफ फोर। इलेवन मूव हो गए इस लाइन में। ग्यारह मूव के बाद वाइट वन पॉइंट जितना प्लस है, मतलब वाइट क्लियरली गेम विनिंग की पोजीशन में है। परफेक्टली आपको खेलना है यहां से, और उसके बाद आप एक वाइट से गेम जीत सकते हो। चलिए अब दूसरा N B D C A one के बदले देखो ये लाइन जो मैंने बताई, ब्लैक एनबीडी सेवन करता है, आप जी फोर करते हो, मतलब जब ब्लैक एनबीडी सेवन करता है तो पर्क के सामने आपको जी फोर अटैक करना है। ध्यान रखिए सभी लाइन में जी फोर नहीं होगा, मैं और भी बताता हूं यहाँ पे आपको। चलिए नाइट सी थ्री के बाद ब्लैक इंस्टेंट ई फाइव करता है, तुरंत ब्रेक लेने का प्लान। यहाँ पे कई लोग जानबूझ के अपना कैसल ब्रेक करके ब्लैक से खेलते हैं, जैसे कि pawn takes pawn, pawn takes pawn, queen takes D eight, king takes D eight. उसके बाद आपको खेलना है bishop G five, black reply देगा बिशप डी सिक्स। यहां भी आपको करना है लॉन्ग कैसल, ब्लैक रिप्लाई देगा नाइट बी डी सेवन। अब आपको रिप्लाई देना है knight F three, black king E eight. King E eight जरूरी है क्योंकि next target bishop takes knight, after knight takes bishop, then knight takes E five, ये प्लानिंग है। इसी मूव में अगर ब्लैक ने king ई एट नहीं किया तो आप ये कर सकते हो। king ई एट के रिप्लाई में आपको खेलना है नाइट बी फाइव। अब बिशप पे दो अटैक आएंगे, ब्लैक को फोर्सफुली king ई सेवन करना पड़ेगा, जो सपोर्ट लाना जरूरी है। यहाँ पे आपको खेलना है नाइट डी टू, पीस का मैनोवरिंग आइडिया है knight C four, one more attack. यहाँ पे ब्लैक रिप्लाई देगा एच सिक्स, वेट करो bishop H four, knight B six, यहाँ पे आपको खेलना है F three. Idea behind this move bishop F two. Black reply देगा बिशप ई सिक्स और यहाँ पे आपको खेलना है बिशप ई टू। तो ये पोजीशन काफ़ी खेलने लायक हो गई है वाइट के लिए, क्योंकि नाइट अटैक कर रहा है बिशप पे, दूसरा नाइट तुरंत आ रहा है यहाँ पे एक्सचेंज करके बी थ्री और सी फोर करके। तो आपके पास बहुत सारी चॉइसेस है यहाँ पे। हालांकि ये बिशप टेक्स ए टू एक ये एक लालच वाली मूव है। इसके बाद आप नाइट टेक्स बिशप करके बी थ्री करके इस बिशप को ट्रैप करने का प्लान कर सकते हैं। तो ये दोनों लाइन हो गई। चलिए तीसरी लाइन में बताऊंगा आपको सी सिक्स, मतलब फोर्थ मूव में instead of E five, E five के बदले यहाँ पे ब्लैक रिप्लाई देता है सी सिक्स। सी सिक्स में आपको रिप्लाई देना है F four, three pawn attack. अब यहाँ से मैं आपको दो सजेस्ट करूंगा, ब्लैक की ओर से दो मूव हैं। एक मूव है नाइट बी डी सेवन, दूसरा जो है वो है queen सी सेवन। ये दो चॉइस होती है। अगर black knight B D seven करता है एफ फोर के बाद, तो आपको तुरंत ई फाइव करना है। ब्लैक रिप्लाई देगा knight D five, simple knight takes knight, C takes D five और उसके बाद bishop D three. Black reply देगा ई सिक्स, आपको खेलना है knight F three, bishop E seven, castling, D takes E five, F cross E five, पूरी F file half open file के साथ में आपका रुक वहां पे सेटल हो गया है, कैसल भी हो गया है। ब्लैक यहाँ पे कैसल करेगा और उसके बाद queen ई वन। देखिए यहाँ पे queen ई वन के बाद ब्लैक को एफ फाइव खेलना कंपलसरी हो जाएगा, वरना नेक्स्ट थ्रेट में हम queen जी थ्री लाएंगे और यहाँ से अटैक शुरू करेंगे, bishop H six, knight G five वगैरह वगैरह। दूसरी लाइन में queen सी सेवन बताता हूँ, जो N B D seven F four के बाद यहाँ पे हमने एफ फोर किया, queen सी सेवन। चलिए यहाँ पे ई फाइव स्टॉप किया ब्लैक ने चांस। यहाँ आपको खेलना है knight F three, E five की थ्रेट कंटिन्यू रखना है। ब्लैक रिप्लाई देगा बिशप जी फोर पिनिंग करके, एच थ्री करना है यहाँ पे और bishop takes F three force move है। यहाँ पे queen टेक्स एफ थ्री और उसके बाद ब्लैक रिप्लाई देगा ई फाइव सेंटर ब्रेक के लिए। कोई प्रॉब्लम नहीं, हमें टेक्स नहीं करना है, हमें बिशप डेवलप करना है, दोनों साइड का बिशप का सपोर्ट मिल जाए बिशप ई थ्री से। ब्लैक रिप्लाई देगा नाइट बी डी सेवन और यहाँ आप कर सकते हो long castle, black place bishop E seven और उसके बाद one more attacking move G four. तो ये पोजीशन आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। बहुत ही ज़बरदस्त one point twenty two white is winning. तो दोस्तों ये थी Pirc Defense के सामने खेलने की लाइन। नेक्स्ट वीडियो में और भी आपको देखने को मिलेंगे, तो हम जल्द ही मिलेंगे पर्क के आगे के वेरिएशन देखने के लिए। जय हिंद, जय गुजरात।